हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? आपके ही अपने Shiv coaching classes YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है class twelfth maths NCERT chapter third matrix में स्टूडेंट आज देखेंगे हम अव्यूहों का गुणनफल। तो मल्टीप्लिकेशन ऑफ अ Matrix देखेंगे स्टूडेंट, जिसमें से दो अव्यूहों का गुणनफल होता है। तो अभी तक हमने देखा है अव्यूहों का योगफल और अव्यूहों को घटाए हैं, जोड़े हैं। दो अव्यूहों को कैसा जोड़ा जाता है, यदि टू Matrix हो आपके पास तो कैसे जोड़ते हैं, कैसे घटाते हैं, अभी तक हमने देखा। किंतु अब देखेंगे कि टू Matrix आपके पास है और उसे कैसे मल्टीप्लिकेशन करेंगे। तो मल्टीप्लिकेशन ऑफ अ टू Matrix, ठीक। तो मल्टीप्लिकेशन ऑफ टू Matrix देखेंगे यहाँ पे। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले उसका बेसिक देख लेते हैं कि यदि हमारे पास टू Matrix दिया रहता है तो इसको मल्टीप्लिकेशन कैसे करते हैं। देखिए, मान लीजिए स्टूडेंट आपके पास ए बी सी डी दिया गया है, ये पहला Matrix है, और दूसरा Matrix यदि आपके पास दिया गया है, कोई भी आप मान सकते हैं डी ई एफ जी, इस प्रकार का दिया गया है। इन दोनों के बीच क्या है, गुणा का संबंध है, यानी गुणा करना है इन दोनों के बीच, तो कैसे करना है आपको बेसिक तरीके से यहाँ पे ध्यान देना होगा स्टूडेंट। यहाँ पे बेसिक आपको सीखना है। यदि उसका जड़ पता चल जाएगा, आपको बेसिक पता चल जाएगा, तो कितना भी बड़ा से बड़ा आपको Matrix क्यों ना मिल जाए, आप सॉल्व कर लेंगे। तो यहाँ पर देखते हैं स्टूडेंट, यहाँ पर आप बिल्कुल बता सकते हैं कि यहाँ पर कितने एलिमेंट हैं एंड कितने पंक्ति और कितने स्तंभ हैं। तो मैंने पहले सब बता चुके हैं स्टूडेंट, यदि आप नहीं देखे हैं तो प्रीवियस वीडियो को जरूर देखिए। चैप्टर स्टार्ट होता है तो उसको बेसिक पूरा पूरा बताया जाता है, ताकि आपको चैप्टर में किसी भी प्रकार का कंफ्यूजन ना बना रहे, सारे के सारे डाउट क्लियर होना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर स्टूडेंट हमारे पास दो पंक्ति हैं, ये पहला पंक्ति, ये दूसरा पंक्ति, सॉरी ये स्तंभ है स्टूडेंट, ये पहला स्तंभ, ये दूसरा स्तंभ। पंक्ति क्या कहलाता है, क्षैतिज। तो क्षैतिज ये पहला पंक्ति, ये दूसरा पंक्ति, यानी यहाँ दो पंक्ति और दो स्तंभ है स्टूडेंट। तो हमने बताया था कि क्षैतिज क्या कहलाते हैं, क्षैतिज पंक्ति कहलाते हैं और ऊर्ध्वाधर जो है स्तंभ कहलाता है। ये वाला आव्यूह में भी स्टूडेंट यहाँ पे ये पहला स्तंभ, ये दूसरा स्तंभ, ठीक, ये पहला पंक्ति और ये दूसरा पंक्ति, यानी दो स्तंभ और दो पंक्ति हैं दोनों आव्यूह में। तो देखिए जो इसका गुणा होता है वो किस प्रकार होता है। ज़्यादातर बच्चे क्या होते हैं इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा एलिमेंट दूसरे Matrix से किस एलिमेंट से इसका गुणा हो गया। ये ज़्यादातर बच्चों का कंफ्यूजन बना रहता है, किंतु यहाँ पे आपका सारा का सारा डाउट क्लियर कर दूंगा। तो देखिए यहाँ पर आपको मैं दोबारा बना के बता रहा हूँ, जैसे ए बी सी और डी था आपके पास, दूसरा Matrix है डी।
ई एफ जी इस प्रकार था। तो देखिए इसमें मल्टीप्लाई किस प्रकार होता है आपको ध्यान देना होगा। तो यहाँ पे स्टूडेंट इस प्रकार मल्टीप्लाई होता है कि ये क्या बोला जाएगा, ये पहली पंक्ति बोली जाएगी, बोली जाएगी कि नहीं, तो पहली पंक्ति बोला जाएगा। तो पहली पंक्ति का जो गुणा होता है पहले स्तंभ से होता है, किससे होता है, स्तंभ से। यानी पंक्ति का गुणा स्टूडेंट स्तंभ के साथ होता है, पहली स्तंभ, पहली पंक्ति का गुणा पहले स्तंभ के साथ होता है, दूसरी पंक्ति का जो यहाँ पे आपको दूसरा पंक्ति दिख रहा है वह दूसरे स्तंभ के साथ गुणा होगा। ध्यान दीजिएगा कि पहली पंक्ति का गुणा पहले स्तंभ से होगा, दूसरी पंक्ति का गुणा दूसरे स्तंभ से होगा। और जिस प्रकार क्रमशः एलिमेंट दिए गए हैं, क्रमशः जो आपके अवयव हैं वो दिए गए हैं, वो क्रमशः करते जाएंगे। जैसे ए का गुणा आपका डी के साथ होगा, बी का गुणा एफ के साथ होगा, यानी पहली पंक्ति का गुणा पहला स्तंभ के साथ होगा, दूसरी पंक्ति का गुणा दूसरे स्तंभ के साथ होगा। यदि आपके पास तीसरी पंक्ति रहता तो तीसरे स्तंभ के साथ होता। यानी मल्टीप्लाई में क्या होता है स्टूडेंट, जितने पहले आव्यूह में जितने पंक्ति हैं दूसरे आव्यूह में उतने स्तंभ होने चाहिए, ये आपका शर्त है। जब हम दो आव्यूहों को मल्टीप्लिकेशन करेंगे, गुणा करेंगे, तो ये आपका शर्त है कि जितने पहले आव्यूह में पंक्ति हैं दूसरे आव्यूह में उतने स्तंभ होने चाहिए, क्योंकि पहला पंक्ति का गुणा पहला स्तंभ से होता है, दूसरी पंक्ति का गुणा दूसरे स्तंभ से होता है, तीसरी पंक्ति का गुणा तीसरे स्तंभ से होता है। यहाँ पर आपका डाउट क्लियर। अब देखिए मैं आपको गुणा करके भी बताऊंगा कि कैसे होता है। फिर से मैं स्टूडेंट आव्यूह ले लेता हूं एग्जाम्पल के लिए ए बी सी और डी। दूसरा आव्यूह आपके पास है ई एफ जी और एच, इस प्रकार है। अभी अभी मैंने आपको बताया कि पहले स्तंभ का, सॉरी पहले पंक्ति का जो गुणा है किससे होगा, पहला पंक्ति का गुणा पहले स्तंभ से होगा, यानी इसका गुणा इस प्रकार होता है, पंक्ति का स्टूडेंट स्तंभ से होता है। तो देखिए ए का गुणा ई के साथ होगा, किसके साथ होगा, और इन दोनों का गुणा होगा तो एक आव्यूह का निर्माण होगा, किसका, एक आव्यूह का निर्माण होगा, यानी एक Matrix निकलेगा। जैसे दो संख्याओं का गुणा करते हैं तो उनका गुणनफल एक संख्या होता है, ऐसे ही जब हम टू Matrix को मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें एक Matrix मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर जब गुणा करेंगे, ए का स्टूडेंट ई के साथ गुणा करेंगे, किसका करेंगे, तो ए का ई के साथ गुणा करेंगे तो ए ही हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं, तो बिल्कुल हो जाएगा स्टूडेंट। बी को किसके साथ करेंगे, इसके साथ करेंगे, तो बी को करेंगे जी के साथ, तो इसको जोड़ देंगे स्टूडेंट, क्या करेंगे, जोड़ देते हैं। देखिए ए का ई के साथ किए तो हमारा ए ही हो गया, और जब दूसरे स्तंभ से करेंगे स्टूडेंट, यानी पंक्ति कर रहे हैं, पंक्ति का स्टूडेंट कर रहे हैं स्तंभ के साथ, तो इसका करेंगे तो इसके साथ जब करेंगे बी का जी के साथ, तो इन दोनों को क्या करेंगे, जोड़ देंगे, तो बी ये हो गया जी। इस प्रकार करते हैं स्टूडेंट, ध्यान दीजिएगा कि इसी प्रकार किया जाता है इसका गुणा आव्यूह में, कि ये पंक्ति का गुणा स्तंभ के साथ होगा। तो ए का गुणा हमने ई के साथ कर दिया, फिर उन दोनों को जोड़ देना है और बी को जी के साथ गुणा करना है। ऐसे ही आपका गुणा होगा। पूरे के पूरे जितने भी Matrix मिलेंगे, जितने भी गुणनफल वाला मिलेगा मिलेगा आपको, तो इसी प्रकार आपको करना है स्टूडेंट। तो यहाँ तक आपको समझ में आया, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है आपको। अब देखिए, अब इन्हीं के साथ करेंगे, अब दूसरे स्तंभ में चलेंगे। चलिए दूसरे स्तंभ में चलते हैं। तो ए का गुणा एफ के साथ होगा तो ए एफ होगा, फिर जब इसका गुणा इसके साथ होगा, इस प्रकार हो रहा है, देखिएगा पहला स्तंभ कंप्लीट हो गया स्टूडेंट, तो पहला कंप्लीट। इसके बाद देखिए पंक्ति का गुणा स्तंभ के साथ होता है। हमने बार बार यही रिपीट कर रहा हूं मैं कि पंक्ति का गुणा स्तंभ के साथ होता है। तो यहाँ पर देखिए ए का गुणा हमने किया तो ए ई प्लस है बीच में, प्लस करते हैं। फिर इसके बाद देखिए बी का गुणा जी के साथ हो गया। अब दूसरे पंक्ति का हमने गुणा किया तो ए का गुणा एफ के साथ कर दिया, फिर बी का गुणा एच के साथ करेंगे, क्रमशः स्तंभ से होगा। बी का गुणा एच के साथ करेंगे तो ये हो जाएगा बी एच और यहाँ पे जुड़ जाएगा, दोनों क्या होते हैं, जुड़ जाते हैं। इसके बाद जब दूसरे पंक्ति में जाएंगे, दूसरे पंक्ति में जाएंगे, ये दूसरा पंक्ति है, तो फिर इसके साथ करेंगे और फिर इसके साथ करेंगे, जिस प्रकार हमने ऊपर किया है। अब देखिए सी का गुणा ई के साथ करेंगे, ये पंक्तिबद्ध होगा, ये पंक्ति का गुणा इस प्रकार होगा। तो सी का गुणा ई के साथ करेंगे तो सी ई हो गया, डी का गुणा जी के साथ करेंगे और इन्हें क्या कर देंगे, जोड़ देंगे, तो ये हो जाएगा डी जी। फिर इसके बाद देखिए स्टूडेंट यहाँ पे क्या होता है कि क्रमशः गुणा होते जाता है। इसके बाद इस पंक्ति का गुणा इस स्तंभ से होगा, सी का गुणा एफ से होगा तो सी एफ हो जाएगा, बीच में प्लस डी का गुणा एच से होगा तो डी एच हो जाएगा। इस प्रकार ये हमारा दो अवयवों का गुणनफल कंप्लीट हो गया। इसी प्रकार जितने भी Matrix मिलेंगे आपको, दो मैट्रिक्सों का जब गुणा करना पड़ेगा आपस में, तो यही नियम द्वारा आपको गुणा करना है कि यहाँ पर जितने भी पंक्ति दिए रहेंगे उतने स्तंभ से यहाँ क्या होता है, गुणा हो जाता है। मान लीजिए यहाँ पंक्ति एक दो तीन अवयव दिया गया है, ठीक, तो यहाँ भी स्तंभ होना चाहिए, सॉरी यहाँ पर स्टूडेंट जितने भी पंक्ति होना चाहिए वो उतने एलिमेंट होने चाहिए। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। यदि समझ में नहीं आया तो मैं क्वेश्चन सॉल्व करता हूं। आपके सामने एक क्वेश्चन दिया गया है, इस क्वेश्चन में आपको पूर्ण रूप से डाउट क्लियर हो जाएगा स्टूडेंट। देखिए यदि आपको समझ में नहीं आया फिर भी आपको समझ में आ जाएगा। तो एक बार में नहीं आया तो दूसरा देखिए, दूसरा नहीं आया तो तीसरा देखिए, आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा स्टूडेंट। तो देखिए यहाँ अब इसे सॉल्व करेंगे। हमारे पास क्वेश्चन दिया गया है कि यदि A equal matrix A equal दिया गया है टू फोर थ्री टू तथा बी इक्वल दिया गया है वन थ्री टू फाइव हो तो ए बी ज्ञात कीजिए, ए बी का मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको ए और बी के बीच डॉट प्रोडक्ट ज्ञात करना है, यानी गुणनफल ज्ञात करना है स्टूडेंट। तो चलिए इसका गुणनफल ज्ञात करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि लिख लेना है जो दिया गया है, यहाँ पे लिखना है आपको हल। आपको पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा स्टूडेंट। इसको देखिए, यहाँ पर दिया गया है टू फोर थ्री टू, इसके बाद बी इक्वल क्या दिया गया है वन टू थ्री फाइव, और आपको ज्ञात करना है स्टूडेंट ए बी ज्ञात करना है। तो चलिए इसी प्रकार लिख लेते हैं। आपके पास है टू फोर थ्री टू, इसके बाद है डॉट लग जाएगा यहाँ वन थ्री टू फाइव, इतना हमने लिख दिया। अब इसे गुणा करेंगे, जिस प्रकार मैंने आपको एग्जाम्पल की सहायता से समझाया ठीक उसी प्रकार आपको क्या करना है, सॉल्व करना है। तो चलिए सॉल्व करते हैं। इन दोनों के बीच गुणा का संबंध है तो यहाँ पर गुणा भी आप लगा सकते हैं स्टूडेंट, कोई दिक्कत नहीं। देखिए यहाँ पर किस प्रकार गुणा होगा, जैसे मैंने बताया कि पहली पंक्ति का गुणा पहला स्तंभ के साथ होगा, तो यहाँ पर किस प्रकार होगा, टू का गुणा वन के साथ होगा। देखिए तो दो का गुणा एक के साथ होगा। फिर जब दूसरे पंक्ति में दूसरा अवयव जब करते हैं स्टूडेंट तो यहाँ इसके साथ गुणा होगा, किंतु दोनों को क्या करते हैं, जोड़ देते हैं। तो फोर का गुणा टू के साथ होगा, तो फोर का गुणा टू के साथ कर दिए हमने। देखिए यहाँ पर कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, इस पहले पंक्ति का गुणा पहले स्तंभ के साथ मैंने कर दिया, टू का गुणा वन के साथ कर दिया, फोर का गुणा टू के साथ कर दिया। डाउट क्लियर। इसके बाद देखिए जब आगे करेंगे स्टूडेंट तो यहाँ पर इसका गुणा करेंगे और इनके साथ करेंगे, तो यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे, लिखेंगे कि नहीं तो लिखेंगे स्टूडेंट, क्योंकि पहले पंक्ति को गुणा कर रहे हैं तो तीन को गुणा दो के साथ करेंगे तो तीन का गुणा दो के साथ करेंगे, फिर बीच में प्लस हो जाएगा, फिर चार का गुणा पांच के साथ करेंगे तो चार गुणे पांच हो जाएगा। इस प्रकार पहला पंक्ति आपका कंप्लीट। अब दूसरा पंक्ति देखिए, इसका गुणा भी हम स्तंभ के साथ करेंगे तो तीन का गुणा एक के साथ करेंगे, फिर बीच में प्लस दो का गुणा दो के साथ करेंगे तो दो का गुणा दो के साथ करेंगे। यहां पर देखिए आगे, अब इसका गुणा इसके साथ करेंगे स्टूडेंट तो तीन का गुणा तीन के साथ करेंगे, फिर बीच में प्लस दो का गुणा पांच के साथ करेंगे, दो का गुणा हमने पांच के साथ किया। तो देखिए यहां पर आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। अब देखिए आगे इनको सॉल्व कर लेंगे, तो दो का गुणा जब एक के साथ करेंगे तो दो एक कम दो और बीच में प्लस है, चार का गुणा दो से करेंगे तो चार दूना आठ। इसके बाद देखिए तीन दूना क्या हो जाएगा छह, प्लस है चार पंचे बीस, तीन का गुणा एक के साथ करेंगे तो तीन एक कम तीन, प्लस है तो प्लस दो दूना चार। अब आगे देखिए स्टूडेंट तीन त्रिकाए नौ प्लस दो पंचे दस, ये हो गया। दो Matrix को हम गुणा करेंगे तो एक Matrix हमें प्राप्त होगा।
ए बी इक्वल आठ में दो जोड़ेंगे तो दस, बीस में छः जोड़ेंगे तो छब्बीस, तीन में चार जोड़ेंगे तो सात, दस में नौ जोड़ेंगे तो उन्नीस। इस प्रकार स्टूडेंट हमने क्या किया, ए बी का मान ज्ञात कर लिया जो हमें ज्ञात करना था। इस प्रकार पहला क्वेश्चन आपका कंप्लीट। बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन आता है और बड़ा ही सिंपल है स्टूडेंट, यदि आप इसका बेसिक समझ गए हैं तो सब कुछ कर सकते हैं। अब दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है कि यदि a equal to five zero zero तथा b equal five zero minus two zero हो तो ए बी का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ पे भी आपको गुणा करना है, मल्टीप्लाई करना है। तो चलिए इस प्रश्न को भी सॉल्व करते हैं। सबसे पहले आपको लिख लेना है हल, और जो दिया गया है उसे लिख लेंगे कि दिया है, दिया गया आपके पास आव्यूह है A equal two five zero zero और बी बराबर क्या दिया गया है तो five zero minus two zero इतना दिया गया है, और आपको ए बी का मान क्या करना है, निकालना है। तो चलिए निकाल लेते हैं ए बी का मान। तो यहाँ से हो जाएगा टू फाइव जीरो जीरो, और स्टूडेंट यहाँ पे डॉट या कि फिर गुणा लिख सकते हैं, यहाँ five zero minus two zero इतना लिख देंगे। अब इन दोनों को क्या करेंगे, गुणा करेंगे। चलिए गुणा करते हैं। ए बी दिया गया है बराबर, देखिए ये पहला पंक्ति है, पहला पंक्ति का गुणा पहले स्तंभ से होगा, होगा कि नहीं, तो जैसे मैंने आपको बताया तो होगा। दो का गुणा पाँच से करेंगे तो दो गुणे पाँच हो जाएगा। फिर इसके बाद जब इसका करेंगे इन दोनों के बीच में प्लस इसका गुणा इसके साथ करेंगे, करेंगे कि नहीं, तो पाँच का गुणा माइनस दो के साथ करेंगे। इसके बाद देखिए जब आगे जाएंगे तो इन ये पहला पंक्ति का गुणा अब दूसरे स्तंभ से होगा, होगा कि नहीं, तो होगा। तो दो का गुणा जीरो से करेंगे तो दो का गुणा जब जीरो से करेंगे तो जीरो हो जाएगा। यहाँ पे लिख देते हैं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। फिर प्लस है पाँच का गुणा दूसरे, देखिए स्तंभ के दूसरे एलिमेंट से करेंगे तो पाँच गुणे जीरो यहाँ पर भी हो जाएगा। अब देखिए नीचे चलते हैं दूसरे पंक्ति में, जीरो का गुणा पाँच से होगा, होगा कि नहीं, तो जीरो गुणे पाँच। फिर जीरो का इस जीरो का गुणा माइनस दो से होगा तो प्लस जीरो गुणे माइनस दो होगा कि नहीं, हो जाएगा। इसके बाद इसी पंक्ति में जब दूसरे स्तंभ में चलते हैं तो जीरो का जीरो के साथ हो जाएगा प्लस जीरो का जीरो के साथ। अब आगे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए बी इक्वल, देखिए पाँच का दस से करेंगे तो दो पंचे दस होगा कि नहीं, तो हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, पाँच का माइनस दो से करेंगे तो माइनस दस हो जाएगा। यहाँ पे स्टूडेंट दो शून्यम शून्य और पाँच शून्यम शून्य। यहाँ पे देखिए पाँच है तो क्या हो जाएगा, पाँच का गुणा ज़ीरो से होगा तो ज़ीरो, यहाँ पे माइनस दो का गुणा ज़ीरो से होगा तो ज़ीरो। अब यहाँ पूरा का पूरा ज़ीरो है तो ये क्या हो जाएगा? ज़ीरो। यहाँ पर देखिए कि प्लस दस है और माइनस दस तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा। यहाँ पे ज़ीरो, यहाँ पे ज़ीरो, यहाँ पे ज़ीरो। आगे हल करेंगे, दस में दस घटाएँगे तो ये कट जाएगा, बचेगा क्या? ज़ीरो। यहाँ भी ज़ीरो, यहाँ भी ज़ीरो, यहाँ भी ज़ीरो। ये आपका क्या हो गया आंसर। अगला क्वेश्चन है आपके पास A equal one two three, इसमें केवल एक स्तंभ है तो ये क्या कहलाएगा? स्तंभ आव्यूह। तथा बी इक्वल दिया गया है टू थ्री फोर, इसमें केवल एक पंक्ति है तो पंक्ति आव्यूह दिया गया है। हो तो ए बी का मान ज्ञात कीजिए। तो चलिए इसका मान ज्ञात करते हैं। यहाँ पर लिख लेते हैं कि दिया गया है ए इक्वल क्या दिया गया है वन टू थ्री और बी का मान दिया गया है आपके पास टू थ्री फोर, इस प्रकार दिया गया है। यहाँ पे आपको गुणा करना है, ए बी का मान निकालना है तो चलिए लिख लेते हैं वन टू थ्री गुणे टू थ्री फोर, इतना आपके पास दिया गया है। यहाँ पे थ्री लिख लेते हैं, थोड़ा दूर दूर रहेगा तो आपको क्लियर दिखाई देगा। इसके बाद देखिए टू थ्री फोर दिया गया है, वन टू थ्री, इसे क्या करना है आपको गुणा करना है। तो चलिए गुणा करते हैं। तो यहाँ इस प्रकार गुणा होगा, एक का गुणा दो के साथ, फिर दो का गुणा दो के साथ, तीन का गुणा दो के साथ, एक का गुणा दो के साथ, फिर दो का गुणा फिर दो के साथ, और फिर तीन का गुणा फिर यहाँ पे दो के साथ होगा। यहाँ पर आपको समझ में आया। फिर इसी प्रकार क्रमशः एक का गुणा तीन के साथ, दो का गुणा तीन के साथ, और तीन का गुणा किसके साथ होगा, तीन के साथ। फिर इसका गुणा इसके साथ होगा तो एक का गुणा चार के साथ होगा, दो का गुणा भी चार के साथ होगा, और यहाँ पे तीन का गुणा भी चार के साथ होगा। देखिए जिस प्रकार आपने प्रीवियस क्वेश्चन में देखा ठीक उसी प्रकार हमने यहाँ पे गुणा कर दिया कि पहला पंक्ति का पहला स्तंभ के साथ, ठीक तो इसी प्रकार करते थे स्टूडेंट, तो हमने क्या कर दिया, गुणा कर दिया। इसके बाद देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो ये किस प्रकार आएगा, दो का गुणा एक के साथ करेंगे तो दो, दो का गुणा दो के साथ करेंगे तो चार, और दो का गुणा तीन के साथ करेंगे तो छह। इसके बाद देखिए तीन का गुणा एक के साथ करेंगे तो तीन, तीन का गुणा दो के साथ तो छः, तीन का गुणा तीन के साथ तो नौ। फिर देखिए एक का गुणा चार के साथ होगा तो चार, चार का गुणा दो के साथ तो आठ, और चार का गुणा तीन के साथ तो बारह। इस प्रकार ए बी का मान निकल करके आ गया और ये होगा आपका आंसर।
अगला क्वेश्चन है, यदि a equal to four three two और b equal दिया गया है one three minus two five हो तो ए बी तथा बी ए का मान ज्ञात कीजिए। एक बार Matrix ए बी को गुणा करना है, फिर इसके बाद Matrix बी Matrix ए के साथ गुणा करना है, ए बी और बी ए को गुणा करना है। तो चलिए इस प्रश्न को भी सॉल्व कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको लिखना है हल, और जो दिया गया है उसे लिख लेंगे। ए इक्वल दिया गया है student two four three two और बी इक्वल क्या दिया गया है वन थ्री माइनस टू और फाइव। इसके बाद ए बी, ए बी और किसका मान आपको ज्ञात करना है और बी ए का मान जो है आपको ज्ञात करना है। तो चलिए सबसे पहले हम ए बी का मान यहाँ पे ज्ञात करेंगे, ए और बी। तो यहाँ पर क्रम से रख देंगे टू फोर थ्री टू और यहाँ पे इन दोनों के बीच में गुणा है तो ये गुणा वन थ्री माइनस टू और फाइव हमने लिख लिया। इसके बाद चलिए यहाँ पे गुणा करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, चलिए अब लिखेंगे आगे ए बी, इस पंक्ति का गुणा इस स्तंभ के साथ होगा। तो चलिए करते हैं, दो का गुणा एक के साथ होगा तो दो गुणे एक, फिर बीच में प्लस चार का गुणा माइनस दो के साथ होगा तो चार गुणे माइनस दो, इस प्रकार हो जाएगा स्टूडेंट। अब आगे चलते हैं, देखिए अब आगे चलेंगे तो इसका गुणा इनका साथ होगा तो दो का गुणा तीन के साथ होगा, चार का गुणा पाँच के साथ होगा, बीच में क्या हो जाएगा प्लस, तो चार का गुणा पाँच के साथ हो गया। फिर देखिए तीन का गुणा एक के साथ होगा तो तीन गुणे एक हो जाएगा, बीच में प्लस दो का गुणा दो के साथ होगा तो दो का गुणा माइनस दो के साथ चलिए कर देते हैं। फिर तीन का गुणा तीन के साथ होगा तो तीन का गुणा तीन के साथ बीच में प्लस दो का गुणा पाँच के साथ तो दो का गुणा पाँच के साथ कर देंगे। यहाँ तक समझ में आया। फिर इसके बाद क्या करेंगे, देखिए ए बी निकाल रहे हैं तो दो का गुणा एक के साथ करेंगे तो दो बीच में प्लस चार का गुणा आठ दो से करेंगे तो माइनस आठ, क्योंकि दो में भी माइनस है तो माइनस आठ हो जाएगा। यहाँ पे करेंगे तो दो तिहाई छः प्लस चार पंचे बीस हो जाएगा। यहाँ पर देखिए तीन एक कम तीन और बीच में प्लस दो का गुणा दो से होगा माइनस दो से तो माइनस चार। यहाँ पे देखिए तीन त्रिकाय नौ प्लस दो पंचे दस, इतना दिया गया है। अब आगे सॉल्व करेंगे, ए बी बराबर यहाँ पे क्या हो जाएगा टू और प्लस माइनस माइनस एट, छः में बीस को जोड़ेंगे तो यहाँ छब्बीस, यहाँ three plus minus minus four, नौ में दस को जोड़ेंगे तो यहाँ पे उन्नीस आ गया। कितना आया? उन्नीस आ गया। अब आगे सॉल्व करेंगे तो ए बी बराबर क्या हो जाएगा? यहाँ पे माइनस छः, क्योंकि बड़ी संख्या में माइनस है तो बड़ी संख्या में माइनस रहता है तो वहाँ पे माइनस ही आता है। इसके बाद यहाँ छब्बीस है तो हमने छब्बीस लिख दिया। यहाँ पर देखिए माइनस वन आ जाएगा और यहाँ नाइनटीन। इस प्रकार स्टूडेंट हमने ए बी का मान ज्ञात कर लिया। अब हमें ज्ञात करना है बी और ए का मान, तो बी को पहले लिखेंगे। बी का मान क्या है? तो एक तीन माइनस दो पाँच, फिर इसके बाद गुणे, अब ए का मान लिखेंगे तो टू फोर थ्री और टू हो जाएगा। तो चलिए इस प्रश्न को भी सॉल्व करते हैं। प्रश्न वही है स्टूडेंट, इसमें दो कंडीशन दिया गया था। पहला कंडीशन हमने सॉल्व कर लिया। अब दूसरा कंडीशन ये कहता है कि ए को तो बी से गुणा कर दिए, अब बी को भी करिए ए के साथ गुणा। तो चलिए कर देते हैं। तो बी ए बराबर एक का गुणा पहली वाली पंक्ति का गुणा पहले वाले स्तंभ से होगा। अब जोड़ा बनाइए उसका, तो एक का गुणा दो के साथ होगा तो एक गुणे दो, बीच में प्लस दोनों को जोड़ देंगे तो तीन का गुणा तीन के साथ हो जाएगा। फिर इसके बाद देखिए एक का गुणा चार के साथ होगा, इसी पंक्ति के इस स्तंभ में चलिए तो एक का गुणा चार के साथ होगा, बीच में प्लस, फिर तीन का गुणा दो के साथ होगा, तीन गुणे दो। क्लियर इतना समझ में आया बताइए। फिर देखिए माइनस टू का गुणा इसके साथ होगा, इस पंक्ति का गुणा इस स्तंभ से करिए तो दो का गुणा दो से होगा, बीच में प्लस, फिर यहाँ पाँच का गुणा किससे होगा, तीन से। यहाँ से देखिए माइनस दो का गुणा चार से हो जाएगा, बीच में प्लस पाँच का गुणा दो से हो जाएगा। इसके बाद अगले स्टेप पर चले गए, बी ए बराबर क्या हो जाएगा, दो का गुणा एक के साथ करेंगे तो दो प्लस तीन का गुणा तीन के साथ करेंगे तो तीन त्रिकाए नौ, फिर चार का गुणा एक के साथ करेंगे तो क्या हो जाएगा चार प्लस तीन का गुणा दो के साथ करेंगे तो तीन दूना छः। यहाँ पे दो का गुणा दो से करेंगे तो माइनस चार प्लस पाँच का गुणा तीन के साथ करेंगे तो पंद्रह, माइनस दो है चार है तो माइनस आठ प्लस पाँच दूना दस। अब इन्हें जोड़ देंगे घटा देंगे, बी ए बराबर क्या हो जाएगा, नौ को दो से जोड़ेंगे तो नौ दो कितना होता है तो ग्यारह, चार छः कितना होता है तो दस, पंद्रह में चार को घटा देंगे तो ग्यारह, आठ और दस माइनस आठ है तो कितना होगा दो।
इस प्रकार ये आपका बी ए का मान आ गया और ए बी का भी मान आपने ज्ञात कर लिया। ए बी का मान माइनस छः, छब्बीस, माइनस एक और उन्नीस। इस प्रकार बी ए और ए बी का मान हमने ज्ञात कर लिया। ये क्वेश्चन भी आपका कंप्लीट। अगला क्वेश्चन है आपके पास, यदि ए Matrix ए इक्वल दिया गया है I zero zero minus I और बी बराबर क्या दिया गया है ज़ीरो आई आई ज़ीरो हो तो आपको प्रूफ करना है कि A B not equal B A. A B को गुणा करना है और बी ए को गुणा करना है तो ये दोनों बराबर नहीं आने चाहिए। तो चलिए इस प्रश्न को सॉल्व करते हैं। तो दिया क्या गया है, सबसे पहले आपके पास है आई ज़ीरो ज़ीरो माइनस आई इतना दिया गया है। बी इक्वल क्या दिया गया है, ज़ीरो आई आई ज़ीरो। यहाँ पे ए बी और बी ए क्या आना चाहिए, बराबर नहीं होना चाहिए। सबसे पहले ए बी का मान ज्ञात करते हैं तो I zero zero minus I है कि नहीं। इसके बाद गुणा ज़ीरो आई आई ज़ीरो, तो इसको गुणा करेंगे। तो चलिए ए बी को गुणा करते हैं, पहले पंक्ति को पहला स्तंभ से गुणा करेंगे तो आई का गुणा ज़ीरो के साथ होगा, तो यहाँ पर स्टूडेंट I का गुणा किसके साथ होगा, ज़ीरो के साथ होगा, तो यहाँ पे ज़ीरो हो जाएगा, बीच में प्लस, फिर ज़ीरो का गुणा आई के साथ होगा तो फिर ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि किसी भी संख्या से या कुछ भी हो ज़ीरो का यदि उसमें गुणा कर दिया जाए तो वह ज़ीरो ही हो जाता है। अब इसी पंक्ति को दूसरे स्तंभ में करेंगे तो यहाँ दूसरा स्तंभ में लिखेंगे, आई का गुणा आई के साथ करेंगे तो आई स्क्वायर हो जाएगा, फिर ज़ीरो का गुणा ज़ीरो से करेंगे तो प्लस ज़ीरो हो जाएगा। यहाँ ज़ीरो का गुणा अब दूसरा पंक्ति का पहला स्तंभ में करिए तो यहाँ पर लिखेंगे, ज़ीरो का गुणा ज़ीरो से करेंगे तो ज़ीरो प्लस आई का गुणा आई से करेंगे तो आई का क्या हो जाएगा वर्ग, और एक में माइनस से एक में नहीं है तो माइनस आई का वर्ग हो जाएगा। आया समझ में आपको? तो यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस आई का वर्ग। यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। अब ज़ीरो का गुणा आई के साथ करेंगे तो ज़ीरो और माइनस आई का गुणा ज़ीरो से करेंगे तो ज़ीरो। अब आगे इसी को सॉल्व करते हैं तो ए बी बराबर हो जाएगा स्टूडेंट, ज़ीरो का ज़ीरो के साथ जोड़ेंगे तो ज़ीरो, यहाँ पे आई स्क्वायर, यहाँ पे माइनस आई का वर्ग और यहाँ पे ज़ीरो। यहाँ तक आपको समझ में आया। अब देखिए आयोटा स्क्वायर, जो आयोटा स्क्वायर है उसका मान कितना होता है, माइनस वन होता है। तो यहाँ पर हम रख देंगे आयोटा स्क्वायर का मान माइनस वन। तो यहाँ पर ए बी दिया गया है तो हमने लिख दिया A B zero, iota square का मान, आई स्क्वायर का मान होता है माइनस वन होता है, ठीक। तो यहाँ पर माइनस पहले से दिया गया है, आई स्क्वायर का मान माइनस वन हो जाएगा ज़ीरो।
तो इसका जो मान है वो क्या हो जाएगा, ए बी बराबर हो जाएगा ज़ीरो और माइनस वन पहले से माइनस माइनस प्लस हो जाएगा वन और यहाँ पे ज़ीरो। तो हमने ए बी का मान निकाल लिया ज़ीरो माइनस वन वन और ज़ीरो। अब आपको निकालना है बी ए का मान। चलिए बी ए का मान निकाल लेते हैं। तो बी क्या है आपके पास बताइए, तो बी है ज़ीरो आई आई और ज़ीरो। इसके बाद गुणा करेंगे ए के साथ, तो ए आपका है zero sorry I zero zero minus I, इस प्रकार दिया गया है। तो इसको गुणा करेंगे, चलिए गुणा करते हैं। बी को ए के साथ गुणा करेंगे, देखिए पहला पंक्ति का गुणा पहला स्तंभ से होगा, ज़ीरो का गुणा आई के साथ होगा तो ज़ीरो हो जाएगा, आई का गुणा ज़ीरो के साथ होगा तो प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। अब पहला ही पंक्ति का दूसरे स्तंभ से करेंगे तो यहाँ लिखेंगे ज़ीरो का गुणा ज़ीरो के साथ होगा तो ज़ीरो, आई का गुणा माइनस आई के साथ होगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस आई का वर्ग हो जाएगा कि नहीं, तो बिल्कुल हो जाएगा। अब देखिए आई का गुणा दूसरा पंक्ति का गुणा करेंगे स्तंभ के साथ, पहले स्तंभ के साथ आई का गुणा आई के साथ करेंगे तो आई का वर्ग, फिर ज़ीरो का गुणा ज़ीरो से करेंगे तो ज़ीरो, आई का गुणा ज़ीरो से करेंगे तो ज़ीरो, ज़ीरो का गुणा आई से करेंगे तो यहाँ प्लस ज़ीरो, ज़ीरो का गुणा किसी भी संख्या से आप करेंगे तो ज़ीरो ही आएगा। बी ए बराबर ज़ीरो, ज़ीरो जोड़ेंगे तो ज़ीरो, माइनस आई का क्या हो जाएगा यहाँ पे वर्ग, और यहाँ पे आई का वर्ग, इसके बाद यहाँ ज़ीरो। हमने बताया कि आई का वर्ग करेंगे तो माइनस वन होता है, होता है कि नहीं, तो होता है। बी ए बराबर क्या हो जाएगा ज़ीरो, और यहाँ पे माइनस पहले से है और यहाँ पे एक और माइनस आ जाएगा, यहाँ पे स्टूडेंट माइनस और यहाँ पे ज़ीरो। तो यहाँ पर बी ए का मान निकल करके आ गया ज़ीरो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा माइनस वन और ज़ीरो। किंतु ए बी का मान आपने क्या निकाल के रखा है बताइए, तो ए बी का मान निकाल के रखा है आपने zero minus one one zero. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये दोनों बराबर है कि नहीं। यहाँ पर वन है प्लस वन, यहाँ पे माइनस वन, यहाँ पे माइनस वन, यहाँ पे प्लस वन, यानी ये दोनों क्या है, लास्ट में ये निकल करके आ गया कि ये दोनों बराबर नहीं है। तो बी ए बराबर नहीं है ए बी के, यही आपको प्रूफ करना था, यानी यही आपको क्या करना था, तो प्रूफ करना था। ये क्वेश्चन भी आपका क्या हो गया, कंप्लीट। इस प्रकार स्टूडेंट इस वीडियो के माध्यम से कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखे हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छा लगा होगा और समझ में भी आया होगा। यदि अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।